जय Hind friends, welcome to exam aspirants. 15 अगस्त के फ़र्स्ट शिफ्ट के अभी तक सभी रियल क्वेश्चन आ गए हैं फ्रेंड्स। तो आज का क्वेश्चन का जो लेवल था मॉडरेट लेवल का क्वेश्चन था फ्रेंड्स। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन के साथ। और बहुत सारे क्वेश्चन फ्रेंड्स रिपीट कर रहे हैं, तो अभी जितने भी शिफ्ट हुए हैं फ्रेंड्स आप लोग उसको देख लीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन रिपीट कर रहे हैं। तो चलिए क्वेश्चन नंबर वन पूछा गया था कि गोवा की राजकीय भाषा क्या है, तो कोंकणी है। और जितने भी स्टेट हैं फ्रेंड्स उनको आप लोग देख लीजिएगा कि कौन सी राज्य का कौन सा राजकीय भाषा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास की नियुक्ति किस वर्ष हुआ था, तो इनकी नियुक्ति 2018 में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, बल्ब का फिलामेंट किस धातु का बना होता है, तो बल्ब का फिलामेंट होता है टंगस्टन धातु का बना होता है। ये भी क्वेश्चन रिपीट है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, अम्लीय वर्षा का पीएच मान क्या होता है, तो अम्लीय वर्षा का पीएच मान होता है 4.2 के और 4.4 के बीच में होता है। और ये भी क्वेश्चन रिपीट क्वेश्चन ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय रीट किस अनुच्छेद के तहत जारी करते हैं, तो सर्वोच्च न्यायालय होगा अनुच्छेद 32 के तहत रीट जारी करता है और उच्च न्यायालय होता है 226 के तहत जारी करता है। यानी कि सर्वोच्च न्यायालय अपना रीट अनुच्छेद 32 के तहत और उच्च न्यायालय होता है अनुच्छेद 226 के तहत अपना रीट जारी करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने की थी, तो सत्य शोधक समाज की स्थापना ज्योतिबा फूले ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, ताप्ती नदी का उद्गम स्थल कहाँ है, तो सतपुड़ा से यह उद्गम होती है और सतपुड़ा कहाँ है, मध्य प्रदेश राज्य में है। तो ताप्ती नदी सतपुड़ा पहाड़ी से उत्पन्न होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा ग्रुप तीन का एलिमेंट नहीं है, तो गैलियम है फ्रेंड्स। ऑप्शन के अनुसार गैलियम हो जाएगा, इसमें से ग्रुप थ्री का सदस्य नहीं है गैलियम। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, इनमें कौन सा आवर्त दो का एलिमेंट नहीं है, तो पोटेशियम है से आवर्त दो का सदस्य नहीं है। तो आप लोग जितने भी आवर्त हैं फ्रेंड्स देख लीजिएगा किस आवर्त में कौन कौन से एलिमेंट आते हैं, उनको याद कर लीजिएगा, कहा कि इनसे रिलेटेड आज दो क्वेश्चन पूछा गया और पिछले जितने भी शिफ्ट हुए हैं फ्रेंड्स उनमें से भी एक या दो क्वेश्चन हर शिफ्ट में पूछा जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, खाने वाला सोडा किससे बनाया जाता है, तो सोडियम कार्बोनेट की मदद से खाने वाला सोडा को बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, दो ओम और तीन ओम के दो रेजिस्टेंस श्रेणी क्रम में जोड़े हैं तो समतुल्य प्रतिरोध क्या होगा, तो अगर दो ओम और तीन ओम को दो रेजिस्टेंस को हम लोग श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे तो डायरेक्ट जोड़ देंगे फ्रेंड्स। और अगर, अगर इसे समांतर क्रम में करता तो one by two, one by three करके जोड़ते हैं। तो श्रेणी क्रम में हम लोग डायरेक्ट जोड़ देते हैं प्रतिरोध को और समानांतर क्रम में वन बाई करके जोड़ते हैं। तो दो ओम और तीन ओम के दो रेजिस्टेंस को श्रेणी क्रम में जोड़ देंगे तो समतुल्य प्रतिरोध पाँच ओम हो जाएगा। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था उत्तल लेंस का आवर्धन क्षमता कितना होता है। तो उत्तल फार्मूला होता है फ्रेंड्स we by you हो जाएगा, यानी कि प्रतिबिंब बटा में बिंब की ऊंचाई। तो फिजिक्स में जितने भी फार्मूले हैं फ्रेंड्स उनसे डायरेक्ट, डायरेक्ट रिलेटेड फार्मूला पर क्वेश्चन आ रहा है, तो उसका आप लोग देख लीजिएगा, फार्मूला याद कर लीजिएगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था अवतल दर्पण में वस्तु को अगर केंद्र पर रखा जाए तो उसका प्रकृति कैसी होगी। तो अवतल दर्पण में हम अगर केंद्र पर हम लोग रखेंगे तो उसका जो वस्तु के समान उसका आकार हो जाएगा और उल्टा हो जाएगा और वास्तविक होगा। यानी कि अवतल दर्पण में हम किसी भी वस्तु को केंद्र पर रखते हैं तो यानी कि वक्रता त्रिज्या पर रखते हैं तो उसका जो आकार होगा वस्तु के समान ही होगा। अगर फोकस पर रखेंगे वस्तु को तो अनंत पर बनेगा और अनंत पर कोई वस्तु है तो उसका प्रतिबिंब कहाँ फोकस पर बनेगा। तो आप लोग जितने भी दर्पण या मिरर से रिलेटेड जितने भी वस्तु यानी कि वस्तु को कहाँ रखेंगे तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा आप लोग अच्छा से देख लीजिएगा। काहे कि जब से Group D का एग्जाम स्टार्ट हुआ है हर शिफ्ट में इससे रिलेटेड एक ना एक क्वेश्चन आ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था नुटाकी प्रियंका किस खेल से संबंधित है, यानी कि नुटाकी जो प्रियंका है ये किस खेल से संबंधित है, तो ये चेस खेलती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कौन कार्बन के साथ सिंगल और डबल बाउंड दोनों बनाता है। तो कार्बन के साथ सिंगल और डबल बाउंड कौन बनाता है, तो ग्रेफाइट है से कार्बन के साथ सिंगल और डबल बाउंड दोनों बनाता है। और ग्रेफाइट क्या है, कार्बन का अपरूप है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि कॉपर क्लोराइड किसके साथ अभिक्रिया कर ग्रे कलर का हो जाता है, तो इसका ऑप्शन नहीं मिल पाया फ्रेंड्स, तो आप लोग अगर आप लोगों को याद होगा तो कमेंट बॉक्स में इसका आंसर जरूर लिखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था त्वचा के आंतरिक भाग और मांसपेशियों के बीच कौन सा ऊतक पाया जाता है, तो इसका भी आंसर नहीं मिल पाया फ्रेंड्स, तो अगर आपको मालूम होगा तो जरूर आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि जनगणना 2021 के अनुसार भारत के किस राज्य में बौद्ध धर्म मनाने वाले सबसे अधिक हैं, तो महाराष्ट्र में हो जाएगा फ्रेंड्स। जनगणना 2021 के अनुसार भारत में बौद्ध धर्म मानने वालों की सबसे अधिक संख्या कहाँ है, महाराष्ट्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था चेस में किसे 2021 में मेजर ध्यानचंद पुरस्कार दिया गया? तो हो जाएगा अभिजीत कुत्ते कुट्टे, अभिजीत कुट्टे हो जाएंगे। इनको चेस में 2021 में मेजर ध्यानचंद पुरस्कार दिया गया है, अभिजीत कुट्टे। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, ग्रामीण नवाचार केंद्र कहाँ खोला गया है? तो ग्रामीण नवाचार केंद्र ऐसे केरल राज्य में खोला गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, ग्लूकोज का रासायनिक फार्मूला क्या होता है? तो आप लोग सभी जानते हैं कि ग्लूकोज का रासायनिक फार्मूला सी सिक्स एच बारह और ओ सिक्स होता है। यानी कि ग्लूकोज का रासायनिक फार्मूला क्या होता है? कार्बन के सिक्स अणु होते हैं, हाइड्रोजन के बारह अणु और ऑक्सीजन के छः अणु होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, अगर वन को काट दिया जाए तो इसका प्रभाव क्या पड़ेगा? तो ये ऑप्शन के अनुसार छांटना था फ्रेंड्स, इसमें दो दो लाइन के ऑप्शन दिए गए थे। तो पृथ्वी का तापमान बढ़ जाएगा फ्रेंड्स, अगर हम लोग वन को काट देंगे तो पृथ्वी का टेम्परेचर बढ़ जाएगा और सारा ग्लेशियर पघिल जाएगा, जिससे पूरा पृथ्वी क्या हो जाएगा, जलमग्न हो जाएगा, जिससे इंसान का अस्तित्व भी खत्म हो सकता है पृथ्वी पर से। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था फ्रेंड्स, विद्युत मोटर के सिद्धांत किस पे कार्य करता है? तो विद्युत मोटर से विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर कार्य करता है। और इससे रिलेटेड फ्रेंड्स आप लोग जो फ्लेमिंग का बाएं हाथ का नियम और फ्लेमिंग का दाएं हाथ का नियम है उसको भी आप लोग याद कर लीजिए, हो सकता है आने वाले शिफ्ट में उससे रिलेटेड क्वेश्चन बन सके। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, संघीय व्यवस्था किस देश के संविधान से लिया गया है? तो संघीय व्यवस्था है तो कनाडा के संविधान से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, यहूदियों का रोशनी का त्यौहार कौन सा है? तो यहूदियों का जो रोशनी का त्यौहार है हनुक्का नामक त्यौहार मनाते हैं यहूदी, जिनमें उन्होंने वे रोशनी का उपयोग करते हैं। और जितने भी त्यौहार हैं फ्रेंड्स उनसे रिलेटेड पूछा जा रहा है कि ये परंपरा किस त्यौहार में ऐसा किया जाता है। यानी कि जैसे कि डांडिया हो गया, तो डांडिया में हम लोग क्या करते हैं, तो दोनों हाथों में छोटा छोटा डंडा लेकर उसे एक दूसरे के साथ टकराते हैं। यानी कि जो भी त्यौहार है उनसे रिलेटेड कोई भी जो उसमें कार्य किया जाता है उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो आप लोग जितने भी त्यौहार हैं उससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन बनते हैं फ्रेंड्स, उनमें जो भी परंपरा अपनाया जाता है उनको देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, स्कूली बच्चों को खाना देने के लिए पीएम पोषण योजना कब तक चलाया जाएगा? यानी कि पीएम पोषण योजना जो चालू हुआ है इसका प्रथम चरण 2021 से 2026 के बीच इसका प्रथम चरण है। तो कब तक चलाया जाएगा? तो दो ऑप्शन में था 2022, 23, 24 और 26 था, तो इसका आंसर हो जाएगा 2026। यानी कि जो पीएम पोषण योजना चलाया जाएगा वो इसका प्रथा प्रथम चरण 2026 तक चलाया जाएगा, उसके बाद द्वितीय चरण और तृतीय चरण स्टार्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था फ्रेंड्स, कि 2021 में किस राज्य द्वारा सबसे पहले प्लास्टिक प्लास्टिक बंद की शुरुआत की गई, यानी कि ई प्लास्टिक जो है, ई कचरा, इसको यानी कि ई प्लास्टिक की बैन की सुविधा कौन सा ऐसा राज्य है जो सबसे पहले 2021 में शुरुआत की। तो 2021 पूछा है तो फ्रेंड्स उत्तराखंड हो जाएगा कि 2021 में शुरुआत किया था उत्तराखंड ने प्लास्टिक बैन के नाम पर। और सबसे प्लास्टिक प्लास्टिक बैन पर सबसे पहले कौन राज्य कार्य किया था, तो महाराष्ट्र किया था 2008 में, और 2021 में पूछा था तो यह उत्तराखंड हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था फ्रेंड्स कि द्वितीय पंचवर्षीय योजना में पहली बार किस राज्य द्वारा पंचायती राज की शुरुआत की गई। तो द्वितीय पंचवर्षीय योजना में पहली बार पंचायती राज की शुरुआत राजस्थान राज्य द्वारा की गई। और द्वितीय पंचवर्षीय योजना कब से कब तक चली थी फ्रेंड्स, आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। और किसके मॉडल पर द्वितीय पंचवर्षीय योजना आधारित थी ये भी लिखिएगा, क्योंकि इससे रिलेटेड आने वाले शिफ्ट में क्वेश्चन बन सकते हैं। तो सभी रियल क्वेश्चन खत्म हो गए हैं फ्रेंड्स, और ये सभी रियल क्वेश्चन हैं जो आज पूछे गए हैं। अगर आप लोग वीडियो अच्छा लगा होगा फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। आने वाले सभी शिफ्ट में आपके फ्रेंड्स रियल क्वेश्चन इस चैनल पर मिलेगा। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किए होंगे फ्रेंड्स तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। और आप लोग जितने भी फार्मूला है फ्रेंड्स फिजिक्स में या केमिस्ट्री में जितने भी सूत्र हैं, केमिकल फार्मूले हैं, उनको याद कर लीजिएगा, कहें कि इनसे रिलेटेड हर शिफ्ट में क्वेश्चन बन रहा है फ्रेंड्स। तो चलिए, अगर आप लोग कहिएगा फ्रेंड्स तो अगर मैथ का सॉल्यूशन चाहिए तो मैथ का सॉल्यूशन भी इस चैनल पर मिलेगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।